Hi guys, welcome again Chaudhary competition classes. तो बहुत सारे कैंडिडेट की डिमांड थी कि 21 december से मेडिकल प्रारंभ हो चुके हैं इंडियन Airforce की, तो उसका रिव्यू लेके आइए। तो आज हम रिव्यू शेयर करने वाले हैं 21 december का ये रिव्यू है। I think लगभग सभी पॉइंटों पर बात करेंगे, जितने भी वहाँ चेकअप हुए और कुल मिलाकर कितने कैंडिडेट को रेड कार्ड मिला है और कितने कैंडिडेट को ग्रीन कार्ड मिला है और किन किन में मेजर पॉइंट बन रहे हैं। तो आइए चलते हैं 21 december का यह रिव्यू। और जो भी कोई कैंडिडेट क्या है कि अपना रिव्यू शेयर करना चाहता है, मैं डिस्क्रिप्शन में अपना व्हाट्सएप नंबर दे दूंगा, वहाँ से अपना रिव्यू शेयर कर सकती हो। तो आइए चलते हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं। हाय सर, तो साढ़े छः पर एंट्री हो गई थी इनकी, आप यहाँ से देख सकते हैं मॉर्निंग में इनकी साढ़े छः बजे एंट्री हो गई थी। कुल मिलाकर 45 की रिपोर्टिंग थी, 21 को रिपोर्टिंग हुई थी। तो 21 december को इनकी रिपोर्टिंग हुई थी। सबसे पहले हमारा ब्लड टेस्ट हुआ और फिर यूरिन टेस्ट हुआ। तो जैसे ही इनकी एंट्री हो गई वहाँ सबसे पहले इनका ब्लड टेस्ट लिया गया था और फिर इसके पश्चात इनका यूरिन टेस्ट लिया गया। आप यहाँ से आगे भी देख सकते हैं। उसके बाद चेस्ट एक्सरे, तो जैसे ही इनका यूरिन टेस्ट हो गया तो इसके पश्चात इनका चेस्ट एक्सरे लिया गया था। ecg पॉइंट चेक किया गया तो इसके पश्चात ecg पॉइंट चेक किए गए। खाना खाने के बाद फिर ब्लड टेस्ट हुआ। तो क्या था कि जैसा कि आपको पता है इंडियन Airforce की जब मेडिकल होता है तो उसमें दो बार आपका ब्लड टेस्ट लिया जाता है, आपका एक बार खाना खाने से पहले, एक बार खाना खाने के पश्चात। तो जब इन्होंने खाना खा लिया था तो इसके पश्चात इनका दोबारा से ब्लड टेस्ट लिया गया था। तो इसके पश्चात इनका ईयर, नोज़, ये सभी पॉइंट चेक किए गए। तो ईयर में आपको पता है आपका ईयर वैक्स फ्री होना चाहिए। किसी भी प्रकार का आप, आपने यदि ऑपरेशन करा लिया है, आपका देखा जाए तो विद इन सिक्स मंथ तो आपको वहाँ परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। वहीं नोज़ की बात करें तो नोज़ में आपका डीएनएस पॉइंट चेक किया गया था। आई टीथ, आपकी ये जो आई है सिक्स बाई सिक्स ही होनी चाहिए, वहीं आपका टीथ फोर्टीन डेंटल पॉइंट होने चाहिए। तो आई में अब आपका सिक्स बाई सिक्स चेक तो करते ही हैं, साथ साथ में कलर ब्लाइंडनेस, कलर विजन, ये सभी पॉइंट वहाँ मेडिकल में चेक किए जाते हैं। आगे चलते इसके पश्चात इनका बीपी और पल्स चेक किया गया था। तो मेजरमेंट हुआ, इसके पश्चात इनका मेजरमेंट हुआ आपका हाइट, वेट, चेस्ट। तो वेट आपका हाइट के अकॉर्डिंग ही होने चाहिए। इसके पश्चात आपकी जो चेस्ट है फाइव सेंटीमीटर एक्सपेंशन होना ही चाहिए। इसके पश्चात इनका प्राइवेट पार्ट पार्ट और प्राइवेट पार्ट में जैसा कि आपको पता है पाइल्स और हाइड्रोसिल वगैरह पॉइंट चेक किए जाते हैं। कुछ जंप करवाई गई। क्या होता है कि जब आपका हैंड वैंड, नोकनी, flat feet, sweet pump point check किए जाते हैं तो वहाँ आपसे कुछ फिजिकल एक्टिविटी कराई जाती है, जिससे क्या होता है जिस कैंडिडेट को क्या होता है हथेली में पसीना आता है तो उसको पसीना भी आ जाता है, और जिन कैंडिडेट के घुटनों में प्रॉब्लम होती है तो उनको कट कट की आवाज़ आती है, जिसके कारण उनको वो आराम से पहचानने में कोई दिक्कत होती नहीं है। तो आगे देखेंगे, आप यहाँ से देख सकते हैं हैंड वेंड चेक किया गया, इसके पश्चात इनका नोकनी, हथेली का पसीना, फ्लैट फीट, ये सभी पॉइंट चेक किए गए थे। तो मैंने इनसे पूछा कुल मिलाकर इसके पश्चात क्या हुआ, तेईस को ग्रीन कार्ड मिला है, बाईस को रेड कार्ड मिला है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं कुल मिलाकर ओवरव्यू देखा जाए तो पॉजिटिव ही रहा है, फिफ्टी फिफ्टी वाला परसेंट रहा है। आप यहाँ से देख सकते हैं तेईस को ग्रीन कार्ड मिल चुका है, जबकि बाईस कैंडिडेट को रेड कार्ड मिल चुका है। अर्थात इनके पास एक और मौका है अभी अपने मेडिकल को क्लियर करने का। आप यहाँ से आगे देख सकते हैं, जब मैंने इनसे पूछा कुल मिलाकर ऐसे कितने कैंडिडेट रहे थे जिनको मेडिकल पॉइंट मिला था और कौन-कौन से मेजर पॉइंट रहे थे, तो आप यहाँ से देख सकते हैं ईयर।
तो जो 22 कैंडिडेट थे जिनको रेड कार्ड मिल चुका है, इनमें ईयर वाले थे, ecg वाले थे, वेट वाले थे, आई डिस्टेंस विजन, ऑर्थो, बीपी। आप यहाँ से देख सकते हैं इनमें पॉइंट मेजर बन रहे हैं। आपका ईयर में ecg, वेट, आपका वेट हाइट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। यदि आपका ज़्यादा वेट है तो ओवर वेट का पॉइंट बना देंगे, यदि आपका कम वेट है तो अंडर वेट का डेफिनेटली पॉइंट आपको बनने वाला है। आई आपका चेक होगा, साथ साथ में ऑर्थो और बीपी, ये सभी पॉइंट इनमें पॉइंट मिल चुके हैं कैंडिडेट को 21 december को। तो मैंने इनसे पूछा कि डीएनएस हैंड वैन नौकनी स्वीट फॉर्म में नहीं मिलागा किसी को पॉइंट, तो आप यहाँ से देख सकते हैं हाँ डीएनएस वाले थे 2 से 3। तो 2 से 3 ऐसे कैंडिडेट रहे थे जिनको मेडिकल के दौरान डीएनएस का पॉइंट मिल चुका है। तो मैंने इनसे पूछा जो वेट वाला कैंडिडेट था उसका वेट कितना ज़्यादा था, आप यहाँ से देख सकते हैं। तो उसका जो वेट था 5 से 6 किलो ज़्यादा वेट था, जिसके कारण उसको मेडिकल पॉइंट मिल चुका है। तो यही था रिव्यू, और जैसे ही कोई नेक्स्ट रिव्यू मिलेगा मैं तुरंत आपको अपडेट देता रहूँगा। तो जो भी कोई कैंडिडेट क्या है कि पहली बार विजिट कर रहा है चैनल को सब्सक्राइब कर सकता है। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी दबा सकता है, जिससे मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर प्राप्त हो जाए। तो वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, जो कैंडिडेट क्या है अपना मेडिकल देने जाएंगे तो उनको एक हेल्प मिल जाए। तो आप यहाँ से देख सकते हैं वेट में भी पॉइंट मिल रहा है आपका, ecg और ये सभी पॉइंट बन ही रहे हैं। देखा जाए तो मेजर कोई नहीं है, यदि आपका स्ट्रिक्ट पॉइंट है तो दिक्कत हो सकती है, यदि आपका नॉर्मल पॉइंट है तो रीमेडिकल में आराम से कट जाएगा। तो यही था review. Thanks for watching for this video.